जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमने यहाँ पर कुछ इस प्रकार के चार ठो सवाल लिया है। इन चारों में से मैं आपको केवल दो ही सवाल एकदम आसान भाषा में सिखाऊंगा ताकि आप इस प्रकार के चाहे कितना भी सवाल हो आप आसानी से हल कर लें। दोस्तों दो फार्मूला आपको पता होना चाहिए। एक फार्मूला होता है ए प्लस बी के होल स्क्वायर, इसका फार्मूला होता है A square plus two A B plus में बी स्क्वायर, शायद आपको पता होगा। दूसरा फार्मूला होता है ए माइनस बी का होल स्क्वायर, इसका फार्मूला होता है A square minus two A B और प्लस में बी स्क्वायर। दोस्तों ये सवाल इन्हीं दोनों फार्मूले पर लगेंगे। पहला सवाल है four x square minus twelve x y minus nine y square. दोस्तों अगर इस सवाल को देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है कि चार एक्स स्क्वायर माइनस बारह एक्स वाई प्लस में नौ वाई स्क्वायर। अगर यहाँ देखें तो इसको आप लिख सकते हैं टू एक्स का होल स्क्वायर माइनस, दोस्तों इस माइनस से आप समझिएगा ये वाला कहीं न कहीं इस प्रकार का बनाना है आपको। तो एक काम करता हूँ कि मैं इसके तरह बनाने के लिए इस दो को अपने मन से लिखता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पर जो भी होता है ये होता है ए का मान, तो कहने का मतलब कि ए का मान हो जाएगा टू एक्स। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे हैं कि दो दूनी चार एक्स हो ही गया है और यहाँ बारह वाई है, तो कहने का मतलब तीन वाई बी का मान होगा, तभी तो दो दूनी चार, चार तीन बारह एक्स वाई हुआ होगा। इस प्रकार से हमने बारह एक्स वाई को लिख लिया, यहाँ पे two into two x into three y, यानी कि A square minus two A B plus में बी का मान हो गया थ्री वाई का होल स्क्वायर, तो यहाँ पर भी तीन तरीका नौ वाई स्क्वायर हो जाएगा, यानी कि इसको खोलने पर ये वाला आ जाएगा और इसको हल करने पर ये वाला आ जा रहा है और इसको हल करने पर ये वाला आ जा रहा है, यानी कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। लेकिन दोस्तों A square minus two A B plus B square बन गया, तो इसको आप लिख सकते हैं ए माइनस बी का होल स्क्वायर, यानी कि ए का स्थान पर हो गया टू एक्स माइनस बी का स्थान पर हो गया थ्री वाई, यानी कि आप इस पूरे को लिख सकते हैं two x minus three y का होल स्क्वायर। अब दोस्तों होल स्क्वायर का मतलब होता है कि इस संख्या को आप दो बार गुणा में लिख सकते हैं, यानी कि टू एक्स माइनस वाई और टू एक्स माइनस वाई, क्योंकि हमने बोला था कि जिस भी संख्या घात में जितना होता है उसको गुणा में उतना ही बार लिख सकते हैं। जैसे कि अगर पाँच घात में दो होता है तो इसका मतलब होता है कि पाँच गुणा पाँच आप दो बार लिख सकते हैं, तो यहाँ पर भी इसका स्क्वायर हो गया, यानी घात में दो है, तो इसी प्रकार से इसको भी आप दो बार लिख सकते हैं। ये आपका हो जाएगा आंसर, यानी कि आपका गुणनखंड हो गया। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि अब आप समझ चुके हैं। इसी प्रकार से आप सबके सब सवालों को कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे मिस्टेक से माइनस लिखा गया है, लेकिन यहाँ पे प्लस होना चाहिए था और प्लस होगा भी, ऐसा नहीं है। तो ये वाला भी आप इसी प्रकार से नौ को लिख सकते हैं थ्री एक्स का होल स्क्वायर। और दोस्तों ये वाला भी इसी माइनस वाले फार्मूला मैच होगा, जैसा कि आपको यहाँ दिखाई दे रहा है माइनस। तो क्या करते हैं कि एक ठो दो अपना माइनस लिखते हैं और यहाँ पे एक्स का यानी कि ए का मान हो गया कितना, थ्री एक्स, और बी का मान यहाँ एक हो जाएगा, क्योंकि आपको यहाँ पर भी एक दिखाई दे रहा है, तो एक का स्क्वायर एक ही होता है, इसीलिए यहाँ एक है। लेकिन दोस्तों यहाँ से पता चल रहा है क्योंकि दो तीन छः एक्स हो ही गया, जब छः एक्स हो ही गया तो कहने का मतलब बी का मान एक होगा, तभी तो छः कम छः रहा होगा इस प्रकार से। और यहाँ पे एक का स्क्वायर करेंगे तो कोई अंतर नहीं पड़ रहा है, इसको खोलेंगे ये आ जाएगा, इसको गुणा करेंगे ये आएगा, और एक का स्क्वायर एक ही होता है, तो इसको आप लिख सकते हैं कितना, ए माइनस बी के होल स्क्वायर, यानी कि ए का स्थान पर थ्री एक्स माइनस बी का स्थान पर वन होगा, तो इसका होल स्क्वायर। और दोस्तों होल स्क्वायर का मतलब होता है कि दो बार लिख सकते हैं आप, तो ये आपका हो जाएगा आंसर। उम्मीद करता हूँ कि अब आप इस प्रकार के सवालों को हल करना सीख गए होंगे। दोस्तों यदि ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को प्लीज़ लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक नमस्कार, जय हिंद।